A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा की मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए लगातार हम अपने चैनल के माध्यम से माध्यम से शाम को आठ बजे एक मॉक टेस्ट लेकर आ रहे हैं, जो कि आपके आगामी परीक्षा enforcement sub inspector, steno sub inspector के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी भी हमारे साथ जुड़िए, यहाँ पे इस क्यूज़ को अटेंड करें रोज। तो चलिए लगाते हैं आज का सेट नंबर 52, देखते हैं आज आप लोग कितने उत्तर सही कर पाते हैं। और ये बहुत ही स्पीड से जाएगा आज का वीडियो, और आप लोग भी फटाफट आंसर देने की कोशिश जरूर कीजिएगा। तो चलिए लगाते हैं आज के टेस्ट को। दोस्तों चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। इससे थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो दिया था जो कि भारत की प्रमुख नदियों के बारे में था। इसमें यहाँ पे उद्गम स्थान बताए गए हैं नदियों के, उसकी लंबाई बताई गई है, और आपसे हमने पूछा है यहाँ पे कि इनकी सहायक नदियों के नाम बताएं। तो ये क्यूज जरूर देख लीजिएगा, और अगर अच्छा लगे तो अगर ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा यहाँ पे कि हाँ स्टैटिक जीके के भी वीडियो हमें चाहिए, तो आप लोगों के लिए एक अलग से स्टैटिक जीके का वीडियो का क्लास भी शुरू किया जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सुबह के नौ बजे अटेंड करें रोज सुबह के नौ बजे का ये क्यूज। जी हाँ दोस्तों, सामान्य ज्ञान का कल के वीडियो में भौतिकी विज्ञान से कुछ क्वेश्चन होंगे, तो कल का वीडियो भी अटेंड करना ना भूलेंगे। दोस्तों आज का पहला प्रश्न क्या है, ये रहा आपके सामने। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? ये क्वेश्चन बहुत इजी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए केरल जो राज्य है सबसे साक्षर राज्य है पूरे देश का। यहाँ पे 94% यानी कि चौरानवे प्रतिशत लोग जो हैं साक्षर हैं। कब? तो 2011 की जनगणना के अनुसार। अब तो और बढ़ ही गया होगा यहाँ पे। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, और ये यहाँ पे जो ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया है, वैसे मैं बिहार बता देता हूँ। बिहार का जो साक्षरता दर है दोस्तों, कल के क्वेश्चन में बताया था मैंने, 61% है, ठीक है, जो कि सबसे कम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यार दोस्तों, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? आंसर कीजिएगा, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं दोस्तों, it's a B, Govind Shankar Kurup is the right answer. Note कर लीजिएगा, वर्ष 1665 में मलयालम लेखक हैं गोविंद शंकर कुरूप, इनको प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है दोस्तों, इसकी स्थापना 1961 में की गई थी। ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बनता है, ठीक है। और इस पुरस्कार के तहत कितनी राशियाँ दी जाती हैं, तो ये क्वेश्चन अभी हाल ही में बिहार दरोगा के प्रीलिम्स में ही पूछा गया था। तो यहाँ पे याद रखिएगा, 11 लाख रुपए इनको राशि दी जाती है, जो भी ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतते हैं इनको दी जाती है जो सम्मान। क्वेश्चन नंबर थर्ड दोस्तों आंसर कीजिएगा यहाँ पे, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? चलिए, इंटरपोल यानी कि इंटरनेशनल पुलिस, ठीक है। चलिए जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे फटाफट।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा लियोन्स। नोट कर लीजिएगा, answer C is your right answer. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे फोर। दोस्तों वाई सोशलिज्म जो पुस्तक है, वाई सोशलिज्म जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? जल्दी से बताइएगा किसने लिखी है ये पुस्तक। बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, इसके पुस्तक के लेखक हैं जयप्रकाश नारायण। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा डी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, मोडेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? मोडेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा ये गुजरात में है, आंसर हमारा बी हो जाएगा। एक सूर्य मंदिर और है जो कि बहुत फेमस है दोस्तों, वो कहाँ है? वो कल ही मैंने आपको क्यूज में बताए थे। जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, बिहार के औरंगाबाद जिले में है एक सूर्य मंदिर। जी हाँ, जहाँ पे छठ पूजा बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। ठीक है, चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत क्या है? आंसर करेंगे, उत्तर प्रदेश का एक लोक प्रसिद्ध लोकगीत क्या है इन चार ऑप्शन में से। तो आंसर कर दीजिएगा बी, यहाँ पे माफ कीजिएगा, इट्स अ बी कजरी। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, Kajri is your right answer, note कर लीजिएगा। उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य में और भी हैं जैसे कि रासलीला, नौटंकी, झूला, कजरी, जद्दा और जयदा, ये सारी उनमें प्रमुख यहाँ की नृत्य कलाएं हैं। ठीक है, और चौका पुराण जो है उत्तर प्रदेश का लोक कला है। क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ को किस वर्ष अपनाया गया था? राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ को कब अपनाया गया था? राष्ट्रीय पशु कब बनाया गया था इसको? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बीपीएससी में पूछा गया है ये प्रश्न। आंसर कीजिएगा सन उन्नीस सौ तिहत्तर में, जिनका उत्तर आ रहा A is the right answer, note कर लीजिएगा। और गंगा के राष्ट्रीय नदी भी है, ये भी आपको पता होना चाहिए, इसको अपनाया गया था दो हज़ार आठ में गंगा को राष्ट्रीय नदी के रूप में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। जन जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या वृद्धि की ऋणात्मक रही है? ग्यारह की जनगणना के अनुसार दोस्तों आपको बताना है कि कौन सा राज्य है जिसमें कि जनसंख्या वृद्धि की दर कम रही यानी कि ऋणात्मक रही है। Nagaland is the right answer, note कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार यहाँ पे उन्नीस लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ दो जनसंख्या है यहाँ की। ठीक है, और यहाँ पे साक्षरता दर पूछ सकता है एग्जाम में, तो 79.6 परसेंट है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। निमोनिया मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करती है? देखिए निमोनिया जैसा ही अभी महामारी फैला हुआ है हमारे पूरे देश में, ठीक है, और ये पूरे विश्व में फैला हुआ है एक्चुअली, ठीक है, कोरोना के नाम से जाना जा रहा है। तो आप लोग यहाँ पे बताइए कि निमोनिया मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है?
बिल्कुल फेफड़े को ही प्रभावित करता है ये, याद रखिएगा। आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और कोरोना भी आपके अगर गले में से निकलकर फेफड़े तक जाता है तो आपको बर्बाद कर सकता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे टेन, मेंडल को किसके रूप में जाना जाता है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, जेनेटिक्स के जनक के रूप में हम लोग उनको जानते हैं। आंसर सी हो जाएगा, नोट कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर, जेनेटिक्स के जनक माने जाते हैं भाई मेंडल, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किससे आत्महत्या करने वाली कोशिकाओं का थैली कहा जाता है, यानी कि बैग कहा जाता है। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, आने वाले परीक्षाओं में भी रिपीट हो सकता है क्वेश्चन, इसलिए आंसर हमारा ए हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। Lysosome is the right answer. Lysosome जो है दोस्तों सूक्ष्म गोल इकहरी झिल्ली से घिरी हुई एक थैली होती है, याद रखिएगा। इसमें 24 प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछता है अक्सर एग्जाम में। अगला क्वेश्चन दोस्तों 12, दोस्तों वायुमंडल की किस परत में ओजोन परत होती है? वायुमंडल के किस परत में ओजोन परत होती है? फटाफट आंसर करेंगे आप लोग यहाँ पे। बिल्कुल बिल्कुल, जिनका उत्तर सही आ रहा है सी है उनका उत्तर स्ट्रेरोस। चलिए तो आंसर होगा यहाँ पे दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, वायुमंडल की किस परत में ओजोन परत होती है, तो आंसर इसका हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। नोट कर लीजिएगा, stratosphere is the right answer, C is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किस तंतुओं का उपयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किस तंतुओं का उपयोग किया जाता है? चलिए आंसर यहाँ पे होगा दोस्तों इट्स अ केवलर। नोट कर लीजिएगा, आंसर क्या होगा, इट्स अ केवलर तंतु, ठीक है, याद रखिएगा। ये रेशेदार कांच का प्रयोग होता है इसमें, ठीक है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में इसका सबसे ज्यादा उपयोग होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों फोर्टीन, इंडिया गेट डिजाइन किसके किसने तैयार किया था? जल्दी से आंसर करिएगा, इंडिया गेट का डिजाइन किसने तैयार किया था? चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से उत्तर कीजिएगा। और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है, एक्सपेक्टेड है ये question. Sir Edwin Lutyens, note कर लीजिएगा, आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखेंगे। चलिए मैग, मैग्नेटाइट किसका एक अयस्क है? मैग्नेटाइट किसका एक अयस्क है? बिल्कुल याद रखिएगा, मैग्नेटाइट दोस्तों एक मैग्नीज का अयस्क है। आंसर हमारा सी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस दिन मनाया जाता है? जल्दी से आंसर करेंगे। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि दिवस से रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को, बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है यहाँ पे, B is the right answer. और योग दर्शन के जनक पतंजलि है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा है एग्जाम में, ठीक है। चलिए, और ये 2015 से यूएन ने इसको अनाउंसमेंट किया है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में। किसने? यूनाइटेड नेशन ने। क्वेश्चन नंबर 17, सौरमंडल के बाहर साइरस नामक चमकीले तारे को क्या कहते हैं? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 का उत्तर कीजिएगा जल्दी से।
बिल्कुल आंसर क्या होगा? Dog star is the right answer. जिनका उत्तर बी आ रहा है करेक्ट हो जाएगा आंसर यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 18 दोस्तों, भारत की तरफ से आने वाली समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे भारत की तरफ से समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? तो Vasco da Gama is the right answer, note कर लीजिएगा, B is the right answer. जिनका उत्तर बी आ रहा है करेक्ट आंसर यहाँ पे। सुभाष चंद्र बोस का जन्म किस वर्ष में हुआ था? सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा, बिल्कुल 23 जनवरी, अभी हाल ही में हम लोगों ने ये सेलिब्रेट भी किया है, 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे में इनका जन्म हुआ था सुभाष चंद्र बोस का। जी हाँ, इनका एक फेमस नारा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दिलाऊंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं दोस्तों। इनमें अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा यहाँ पे, इनमें से किसे भारत रत्न सम्मानित नहीं किया गया है? नहीं बोला गया है, आंसर सोच समझ के दीजिएगा थोड़ा सा। भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है तो सचिन तेंदुलकर को किया गया है, याद रखिएगा। लता मंगेशकर को भी किया गया है और मेजर ध्यानचंद को यहाँ पे नहीं किया गया है, तो आंसर हमारा सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? सदिश राशि मैंने बताया था आपको कल कि क्या होता है सदिश राशि, जिसमें कि दोनों ही चीजें हो, परिणाम और दिशा। ठीक है, आंसर हो जाएगा सदिश राशि कौन है इसमें से? 21 का आंसर करेंगे भाई, बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही उत्तर आ रहा है, इट्स कोणीय वेग is the right answer, note कर लीजिएगा कोणीय वेग। अगला क्वेश्चन है 22, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कौन करता है? राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कौन करता है दोस्तों? पॉलिटी का ये प्रश्न है, आंसर कीजिएगा जल्दी फटाफट। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करता है। कौन करता है? विधानसभा का निर्वाचित सदस्य करता है। आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 पे चलते हैं दोस्तों। भारतीय संविधान में एमएलए का पूर्ण रूप क्या है? भारतीय यहाँ पे संविधान में एमएलए का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of N MLA? बिल्कुल member of legislative assembly is the right answer. Answer हमारा ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 पे चलते हैं। बिल्कुल, एक अक्ष या तने पर पत्तियों की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? चलिए ये क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम में। एक अक्ष या तने पर पत्तियों की व्यवस्था को कहते हैं दोस्तों phyllotaxy is the right answer. Answer हमारा ए हो जाएगा, नोट कर लेंगे, phyllotaxy is the right answer. Question number 25 दोस्तों, कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? चलिए अध्ययन से रिलेटेड भी प्रश्न पूछेगा एग्जाम में, इसलिए ध्यान से ऐसे प्रश्न के उत्तर भी आपको आने चाहिए। ठीक है, चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ, याद रखिएगा कोशिकाओं के अध्ययन को हम लोग कहते हैं साइटोलॉजी, जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों A is the right answer, note कर लीजिएगा। अच्छा एक क्वेश्चन और मैं पूछता हूं आपसे यहाँ पे, तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? जल्दी से आंसर करेंगे।
बिल्कुल न्यूरोलॉजी कहते हैं उसको, याद रखिएगा। और दंत विज्ञान यानी कि दांतों के बारे में अध्ययन जो करते हैं उनको क्या कहते हैं? बिल्कुल डेंटिस्ट मत लिख दीजिएगा वहां पे, उसको कहते हैं ओडोनटोलॉजी। नोट कर लीजिएगा, ओडोनटोलॉजी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं 26, यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है? यूरिया का रासायनिक सूत्र ये मैं बता चुका हूं पहले आपको, जल्दी से बताइएगा। NH2, जी हाँ NH2CO2, note कर लीजिएगा। आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? NH2CO2 जो भी आपका होगा, NH2 का होल टू इंटू सी ओ, माफ कीजिएगा CO2 नहीं, इससे CO, ये आपका रासायनिक सूत्र है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? डी हो जाएगा। चलिए आंसर हमारा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 दोस्तों, निम्नलिखित तत्वों में किसकी परमाणु संख्या मैग्नीशियम की तुलना में अधिक है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। जी हाँ, 27 का आंसर कीजिएगा दोस्तों जल्दी से। निम्नलिखित तत्वों में से किसकी परमाणु की संख्या मैग्नीशियम की तुलना में सबसे अधिक है? बिल्कुल, अगर आपका उत्तर आ रहा है यहाँ पे aluminium is the right answer, note कर लेंगे, आंसर हमारा डी हो जाएगा। गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? बिल्कुल याद रखिएगा, it's a C, Paschim Bengal is the right answer. Note कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा नवीनीकरणीय ऊर्जा का एक स्रोत है? चलिए क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे जल्दी से आंसर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर कीजिएगा। बिल्कुल, अगर आपके उत्तर आ रहे हैं दोस्तों यहाँ पे पौधा इज द राइट आंसर, यानी कि C is the right answer. जी हाँ, नवीनीकरणीय ऊर्जा का अर्थ होता है कि जिसका पुनः चक्रण संभव हो सके, जिसके प्रयोग बार बार किए जा सके, तो पौधे हो सकते हैं वो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 पे चलते हैं। दांडेली वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? दांडेली देखिए बहुत फेमस है। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे D, Karnataka is the right answer, note कर लीजिएगा, आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से रिलेटेड और पूछा गया एग्जाम में कि बांदीपुर पक्षी विहार और नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये भी कर्नाटक में है, इसके बारे में एग्जाम में पूछा गया है। भद्रा अभ्यारण्य के बारे में भी पूछा गया है, तो ये भी कर्नाटक में है। चिमक चिमकमल चिमक चिक नहीं माफ कीजिएगा चिकमगलपुर, ठीक है, इसको कहते हैं। और वेणुगोपाल नेशनल पार्क मैसूर कर्नाटक में ही है। तो ये सारे थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा आप लोग। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 31 पे चलते हैं। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, जिसे कंचनजंगा बायोस्फीयर अभ्यारण्य के भी कहा जाता है, वह स्थित है, कहाँ स्थित है? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों? जी हाँ, आंसर क्या करेंगे? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? It's a सी, जी हाँ, सिक्किम में। नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 32, शिमला किस भारतीय राज्य की राजधानी है? ये बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन आंसर आप लोग सोच समझ के कीजिएगा।
बिल्कुल Himachal Pradesh is the right answer, जिनका उत्तर सी आ रहा है, करेक्ट उत्तर कर लीजिएगा। दोस्तों झारखंड की राजधानी कहाँ है? रांची। छत्तीसगढ़ का रायपुर, जो कि अब अटल नगर के नाम से जाना जाता है, और गोवा का पणजी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 33, भारतीय शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे ज्यादा पुस्तकें किस मुगल बादशाह के शासनकाल में लिखी गई हैं? बिल्कुल याद रखिएगा, Aurangzeb is the right answer. जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, औरंगजेब के समय में सबसे ज़्यादा पुस्तकें लिखी गई हैं और इन्होंने अपने जितने भी कार्यकाल थे मुगल साम्राज्य का, वो सारा यहाँ इन्होंने पुस्तकों में इसको वर्णित कराया था। औरंगजेब ने अपने दरबार में संगीत पर भी पाबंदी लगा दी थी, ये भी याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 34, त्रिपिटक किस धर्म की पवित्र पुस्तक है? त्रिपिटक किसकी? तो बौद्ध धर्म की है, ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 35, बहादुर शाह 1707 से लेकर 1712 के किस वंश का शासक था? तो बहादुर शाह का शासनकाल था प्रथम का, ठीक है, बहादुर शाह प्रथम का जो शासनकाल था 1707 से 1712 का था, याद रखिएगा, वो मुगल वंश का शासक था दोस्तों, ठीक है, आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36, पानी के टरबाइन का आविष्कार किसने किया? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 36 का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ है प्रश्न ये आपके एग्जाम में भी। हाँ बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, आप लोग कर रहे हैं डी यहाँ पे बेनोइट फोर्निनोन, नोट कर लीजिएगा बेनोइट फोर्निरनोन, ठीक है, is the right answer, is the D is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे 37, निम्नलिखित में से किस राज्य का विधानमंडल द्विसदनीय है? बिल्कुल अगर इन चार ऑप्शन में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे बिहार जो है आंसर डी हो जाएगा, द्विसदनीय हमारा विधानमंडल है, ठीक है, एक विधानसभा और एक विधान परिषद दोनों ही होते हैं यहाँ पे। अनुच्छेद 171 इसको अलग करता है, ठीक है, अनुच्छेद 171 के द्वारा विधान परिषद में अधिकतम सदस्यों की जो संबंधित विधानसभा में एक तिहाई और न्यूनतम 40 होने चाहिए, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा 38, तमिलनाडु की संसदीय सीटें राज्यसभा की संख्या कितनी होती है? तमिलनाडु के संसदीय सीटें जो कि राज्यसभा की संख्या कितनी है तो 18 है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। तमिलनाडु के लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है तो 39 है और राज्यसभा की कितनी है तो 18 है, दोनों आपको पता होना चाहिए। मैंने एक वीडियो भी बनाया है आप लोगों के लिए, अगर आप लोग स्टैटिक जीके वाला वीडियो देखेंगे हमारा एक जाकर, जिसमें कि उस राज्य के में कितनी राज्यसभा की सीटें हैं और कितनी लोकसभा की सीटें हैं वो सारा डिटेल मैंने बताया उस स्टैटिक जीके वीडियो में। आप लोग जाएंगे स्टैटिक जीके वीडियो में, वहाँ पे जाके सर्च कर सकते हैं। दोस्तों संतोष ट्रॉफी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं आप लोग, C is the right answer, ठीक है। और फुटबॉल से और कुछ कुछ और खेल संबंधित है, जैसे कि Durand cup, Rovers cup, VC Roy trophy, Subroto Mukherjee cup, Ashutosh Mukherjee trophy, Merdeka cup, ये सारे फुटबॉल से संबंधित हैं, ओके, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 40, चलिए मिडनाइट्स चिल्ड्रन पुस्तक के लेखक कौन है? मिडनाइट्स चिल्ड्रन के पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों, जल्दी से आंसर करेंगे।
बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं, Salman Rushdie is the right answer. Note कर लीजिएगा, फोर्टी का आंसर डी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे फोर्टी वन, भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव में संबंधित किसी भी विवाद पर निर्णय कौन लेता है? बिल्कुल फोर्टी वन का आंसर करेंगे जल्दी से आप लोग। भारत के राष्ट्र उपराष्ट्रपति के चुनाव के संबंधित किसी भी विवाद पर निर्णय कौन लेता है? तो उच्च न्यायालय लेता है। आंसर हमारा ए हो जाएगा, राइट आंसर है आप लोग का। और ये आर्टिकल सेवेंटी वन के तहत कार्य करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है फोर्टी टू, किस शहर को मोतियों का शहर कहा गया है? बिल्कुल जल्दी से आंसर कीजिएगा, मोतियों का शहर किसे कहा गया है? क्वेश्चन सारे एक्सपेक्टेड हैं आने वाले परीक्षाओं के लिए। और वीडियो आपको पसंद आता है तो एक लाइक जरूर करके जाइएगा आप लोग, और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी। आंसर डी होगा, हैदराबाद को कहते हैं दोस्तों मोतियों का शहर, ठीक है। मोतियों का द्वीप बहरीन को कहते हैं, बहरीन एक देश है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। और मोतियों का शहर कहते हैं हैदराबाद, जो कि भारत का एक राज्य भी है। चलिए तो हम माफ कीजिएगा, शहर है, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। क्वेश्चन नंबर 43, मछली से प्राप्त होने वाला कॉड लीवर तेल किस विटामिन से शुद्ध समृद्ध होता है? तो कॉड लीवर तेल किस विटामिन से समृद्ध होता है, यानी कौन सा विटामिन होता है इसमें? बिल्कुल विटामिन डी होता है दोस्तों। आंसर हमारा बी हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 44, महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने सविनय अवज्ञा आंदोलन सन कितने में शुरू किया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन याद रखिएगा महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था सन 1930 में, जिसका आंसर सी आ रहा है, करेक्ट कर लीजिएगा। और ये चार साल तक चला था, 1934 तक चला था ये। इसमें दो चरण थे, जो कि एक था दोस्तों आपको 6 अप्रैल 1930 से लेकर 5 मार्च 1931 तक, और दूसरा चरण था 3 जनवरी से ले उन्नीस सौ इकतीस से लेकर 1934 मई तक, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 45, भारत का वो पहला प्रधानमंत्री कौन था जिसने कि कार्यकाल पूर्ण होने से पहले ही इस्तीफा दे दिया था? तो उनका नाम था दोस्तों मोरारजी देसाई। आंसर हमारा बी कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ, भारत के ये प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार केंद्र में मोरारजी देसाई बने थे, जो कि पहले प्रधानमंत्री बने थे गैर कांग्रेसी। 77 की बात है जब मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री बनाया गया था, ठीक है। चलिए, और उनके बाद चौधरी चरण सिंह बने थे प्रधानमंत्री, कांग्रेस के नेता थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 46, उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब हमेशा कैसा होता है? 46 का आंसर करेंगे भाई। बिल्कुल, उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब हमेशा आभासी, सीसा और छोटा प्रतीत होता है, याद रखिएगा। आंसर हमारा ए हो जाएगा, राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से किसने तीन कोष्ठीय हृदय होते हैं? ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूं, आंसर कीजिएगा।
अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों डी, सांप में होते हैं तीन कोष्ठीय हृदय। Okay, D is the right answer. Simon commission का कांग्रेस द्वारा बहिष्कार किया गया था, किसमें कांग्रेस ने भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग की थी? बिल्कुल याद कीजिएगा, कौन से साल में साइमन कमीशन का कांग्रेस द्वारा बहिष्कार किया गया था? और दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में, याद रखिएगा आंसर ये हो जाएगा, कांग्रेस ने भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग कर दी थी। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर के अधिवेशन में अध्यक्षता किए थे जवाहरलाल नेहरू ने, ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन रिलेटेड है तो पूछेगा ही वहां पे। क्वेश्चन नंबर 49, पालक और टमाटर में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है एग्जाम में। बिल्कुल याद रखिएगा आंसर बी हो जाएगा, ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है। जी हाँ, आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50, तुंगभद्र नदी किस नदी के सहायक नदी है? तुंगभद्र, याद रखिएगा कृष्णा नदी का यह सहायक है नदी, ठीक है। और आज मैंने एक वीडियो दिया है नदियों से रिलेटेड, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। कुल 24 प्रश्न है वहाँ पे इंपॉर्टेंट, उस वीडियो को खासकर जरूर देखिएगा क्योंकि वहाँ पे तीन चीज़ें बताई गई हैं, नदियों की लंबाई, नदियों की सहायक नदियाँ कौन सी हैं और उसका उद्गम स्थान कहाँ है, ठीक है। चलिए जरूर देखिएगा उस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर 51, एक घर में एक माह में 900 into ten to the power six joule ऊर्जा की खपत होती है, इकाई की ऊर्जा कितनी होगी? <clears throat> बिल्कुल 250 यूनिट खर्च होगी। आंसर हमारा बी हो जाएगा। याद रखिएगा कुल ऊर्जा का खपत बराबर क्या होता है, तो कुल ऊर्जा खपत बटे 1000 वाट, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 52, नीति आयोग का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? बिल्कुल जल्दी से आंसर कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नीति आयोग का मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना अक्सर पूछता है, 2015 जनवरी में किया गया था, 1 जनवरी को ही, ठीक है। और योजना आयोग की जगह पे इसको लाया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 53, एलोरा के मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? एलोरा के मंदिरों का निर्माण करवाया था दोस्तों हाँ राष्ट्रकूटों के वंश ने। आंसर डी हो जाएगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन 54, मैकमोहन लाइन जो है भारत और किस देश के बीच की रेखा है? भारत और चीन के बीच की रेखा है, ठीक है। और मैकमोहन लाइन जो है इसका निर्धारण 1914 में किया गया था, ठीक है। आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, चीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं 55, निम्नलिखित में प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द का युग्म चुनिए। बिल्कुल जल्दी से आंसर कीजिएगा। यहाँ पे प्रश्नों में विषम है यानी कि थोड़ा सा ऑड है ये वर्ड, ठीक है, जल्दी से देखिए सुअर जो है सुअरशाला सही है, यहाँ पे घोड़ा को अस्तबल में रखा जाता है, गाय को गौशाला में रखा जाता है, पर यहाँ पे जो ए है ये गलत है, ठीक है, गलत है। आदमी को गैराज में रख दिया, ये एक गलत बात है, ठीक है। आदमी के लिए मकान बनाया गया है, मकान में आदमी रहता है, तो आंसर यहाँ पे मकान होता तो ये सही होता। क्वेश्चन नंबर 56, चलिए 56 का आंसर कीजिएगा। बिहार से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे आपके लिए, अब आंसर कीजिएगा 56 का। बिहार में रेल परिवहन का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? बिल्कुल याद रखिएगा 1860 ईस्वी में किया गया था, ठीक है। रेल परिवहन का आरंभ कब किया गया था? हावड़ा से मुगलसराय के मध्य किया गया था, 1860 में ये था। और बिहार में रेल का परिवहन 1860 में ही हुआ था, उसी बीच में आता है बिहार, हावड़ा से मुगलसराय के बीच में, ठीक है, याद रखिएगा। वर्तमान में बिहार में कुल अभी रेल पथ 3731 किलोमीटर का है। ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, इसलिए बता दिया। क्वेश्चन नंबर 57, मिथिला चित्रकला संस्थापना किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों इट्स ए, मधुबनी जिले में, ठीक है। मिथिला के पेंटिंग बहुत फेमस हो रही है, ठीक है, आंसर हमारा ए हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 58, जूट के उत्पादन की दृष्टि से बिहार का भारत में स्थान बताइए। जूट की खेती के उत्पादन में अगर बिहार का स्थान है दोस्तों तो वो दूसरा है, ठीक है, याद रखिएगा। बिहार है जूट में दूसरे प्रमुख नकदी फसलों में से एक इसको माना जाता है, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का मुहाना यानी कि डेल्टा नहीं है? ये मैं क्वेश्चन बता चुका हूं, तो ये चार ऑप्शन अलग है आज के। बिल्कुल डी यानी कि ताप्ती का कोई यहाँ पे डेल्टा नहीं बनता है, मुहाना नहीं बनता है, डेल्टा मुहाना नहीं बनता है यहाँ पे, ठीक है। नर्मदा नदी के डेल्टा भी नहीं बनता है, याद रखिएगा, पर ऑप्शन नहीं दिया गया है, पर नर्मदा अगर ऑप्शन में रहे तो वो भी आप लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 60, किसी गैस का आणविक द्रव्यमान क्या होता है? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों, किसी द्रव्य का आणविक द्रव्यमान क्या होता है? फटाफट आंसर करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल उसके वाष्प दाब से आधा होता है। जिनका उत्तर सी आ रहा है करेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस पूरे सिनारियो में आपने कितने उत्तर सही किए ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। वीडियो कैसा लगा ये एक लाइक करके हमें बताएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आते हैं तो आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम लोग रोज़ ऐसे वीडियोज़ आपके लिए पहुंचा सकें आपके लिए। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कल के सुबह 9 बजे। धन्यवाद। और स्टैटिक जीके का अगर वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उस वीडियो पे जाके जो कि वीडियो नदी से रिलेटेड मैंने आपको दिए हैं, तो जितने कमेंट आएंगे उसके अनुसार ही डिसीजन लिया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।